हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 26 अगस्त से लेकर 1 सितंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो टैरो रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एट ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटे मोटे इश्यूज इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, जब भी, भी लोग इस चीज़ को सुनते हैं ना, बड़े परेशान हो जाते हैं। अब मुझे ये बताएं कि क्या ये पॉसिबल है कि हर वीक जैसा आप चाहते हैं वैसा ही हो? नहीं है ना। तो जब भी इस तरीके का कार्ड आता है तो परेशान ना हो, कैसे आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं आप उस पर फोकस करें। तो देखिए, इस कार्ड को अगर मैं और ज़्यादा आपको बताऊं तो ये कार्ड कहता है आपको ऐसा लग सकता है कि आप बंधे हुए हैं, कन्फ्यूजन है, क्लैरिटी नहीं है, आप कहीं अपने तरीके से चीज़ों को नहीं कर पा रहे हैं, अपने तरीके से चीज़ों को नहीं कह पा रहे हैं। So find a way out कि कैसे आप अपने आप को इन्हीं चीज़ों से बाहर निकाल सकते हैं। काफ़ी बंधा हुआ आप महसूस कर सकते हैं, तो अपने लिए एक you know कैसे आप फ्रीडम ला सकते हैं, यानी कि किस तरीके से जो भी इश्यूज आपको बांध रहे हैं, प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, उनसे फ्री कर सकते हैं। अगर आप इन चीज़ों पे फोकस करेंगे ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा, क्योंकि tarot guidance के लिए होता है। लेकिन अगर आपने इस चीज़ को सुन के और ज़्यादा क्रिप करना शुरू कर दिया, यार मेरी तो किस्मत ही ख़राब है, मेरे साथ तो होता ही ऐसे है, मैम तो हमेशा नेगेटिव रीडिंग करती हैं, तो फिर आप अपने इस वीक को और ज़्यादा ख़राब कर लेंगे। एंड देखिए, बहुत ध्यान से सुनिए, मैं कह रही हूँ आप करेंगे, क्योंकि हम लोग एनर्जी बीइंग्स हैं। जिस चीज़ पे फोकस करते हैं वही हमारी लाइफ में बढ़ती है। अब सिचुएशंस तो आएंगी ही, घर से बाहर निकलेंगे पॉसिबल नहीं है कि आपको कभी भी रेड लाइट ना मिले, खड्डा ना मिले या फिर ट्रैफिक जाम ना मिले, कभी ना कभी तो मिल सकता है। अब ये सिचुएशन आई है, इसको लेकर आप खुद को क्या कहते हैं? अगर आप अपने आप को गलत बोलेंगे या फिर अपनी किस्मत को दोष देंगे या you know whatever चीज़ें जो आपको परेशान कर रही हैं उन पे फोकस करेंगे तो ये चीज़ आपकी और ज़्यादा बढ़ेगी। लेकिन जैसे ही आप अपनी एनर्जीज़ में शिफ्ट लेकर आएंगे कि भाई ये तो प्रॉब्लम है, ये तो इशू है, अब इसको सॉल्व करना है चाहे जैसे भी करें, और आप सोल्यूशन पे फोकस करेंगे तो चीज़ों को बेहतर करेंगे। तो प्रोफेशनल फ्रंट में इन चीज़ों का ख्याल रखें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। ये कार्ड कहता है चीज़ें ना बड़ी अप एंड डाउन हो रही हैं। अब इसके लिए सब एरीज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पर इस कार्ड के हिसाब से देखें तो हो सकता है कि आप एक से ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व हैं या फिर बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं आपके पर्सनल फ्रंट में और आप एक चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, आप सब चीज़ों को मैनेज करके चल रहे हैं, आप एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं। अब देखिए ये बैलेंस भी सब एरीज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है वर्क लाइफ बैलेंस लाना चाह रहे हैं, प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट को बैलेंस करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है you know अपने फ्रेंड्स और फैमिली में बैलेंस लाना चाह रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है, जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन कहीं बहुत up and down, in and out, to and fro वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। टू एंड फ्रो मतलब कभी ये कर रहे हैं, कभी वो कर रहे हैं, कभी बहुत ग्रेट फील कर रहे हैं, कभी उतना ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं, कभी मन करता है कि भाई यही आपका एक अल्टीमेट गोल होना चाहिए या फिर यही चीज़ आपको चाहिए, कभी लगता है पता नहीं ये चाहिए नहीं चाहिए, तो इस तरीके की एनर्जीज रहेंगी। और न्यूट्रल कार्ड है तो घबराने की या परेशान होने की बात नहीं है, क्योंकि पेंटिकल्स का कार्ड है तो थोड़ा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके चलना चाह रहे हैं या फिर चल रहे हैं, और मनी या फिर किसी और चीज़ का भी एक्सचेंज रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए मैजिक गार्जियन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है unlock the magic within. तो देखिए हमने देखा प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़े से इश्यूज मसले रह रहे हैं और गाइडेंस का कार्ड आपको बहुत क्लियरली मैसेज दे रहा है कि आपके अंदर ना बहुत ज़बरदस्त एक पोटेंशियल है, बहुत ज़बरदस्त एक पावर है। अगर आप उसको रियलाइज़ करेंगे तो फिर आपके लिए कोई मुश्किल मुश्किल ही नहीं है। देखिए फिर से मैं कहूँगी, हम परेशान तब होते हैं जब हम अपने आप को लिमिट कर देते हैं या फिर हम अपनी ट्रू पोटेंशियल को नहीं रियलाइज़ कर रहे होते हैं। We are souls, soul supreme soul का हिस्सा है और supreme soul is all powerful, कुछ भी कर सकते हैं। इस नाते देखिए अगर हम सुप्रीम सोल का हिस्सा हैं तो जो उनकी पावर्स हैं वो हमारे पास भी हैं, लेकिन हम इस फिजिकल बॉडी में हैं तो हम रियलाइज़ नहीं कर पाते हैं। तो इस वीक अगेन अगर आप अपनी ट्रू पोटेंशियल को रियलाइज़ करते हैं और आप बार-बार अपने आप को कहते हैं yes you have that magic, you have that power, जिससे कि आप सब चीज़ को ठीक कर सकते हैं, यकीन मानिए ये वीक आपका बहुत अच्छा जाएगा। ट्राई करके देखिएगा। एंड astrology से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं आप अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए, इसके लिए सब Taurus के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है कि या तो आपके माइंड में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं या फिर एक्सटर्नल फ्रंट में बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और आप अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं। कुछ Taurus के लिए हो सकता है कि आप एक ख्वाबों की दुनिया में हैं, जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, आप उसके लिए विजन क्रिएट कर रहे हैं, सपने देख रहे हैं, ख्वाब देख रहे हैं, लेकिन कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स नहीं ले रहे हैं उनको रियलिटी में कन्वर्ट करने के लिए, उनको रियलिटी में मैनिफेस्ट करने के लिए। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपको कोई डिसीजन चॉइस लेनी है और आप कहीं डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं सिंपली इसलिए क्योंकि आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बहुत सारी चॉइसेस हैं, या फिर से मैं कहूँगी आप क्लियर नहीं हैं कि आप क्या अचीव करना चाहते हैं, अपने गोल, अपने मकसद पे आप फोकस नहीं कर पा रहे हैं। और अगर आप भी Taurus ऐसा पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, because seven of cups is not a negative card. ये एक न्यूट्रल कार्ड है और ये कार्ड गाइडेंस ज़्यादा देता है कि जो भी आप कर रहे हैं ना, उससे आप अपने गोल मकसद को नहीं अचीव कर पाएंगे। आपको थोड़ा सा कुछ और करना है, जैसे कि आपको प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स लेने हैं। अगर डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं तो डिसीजन चॉइस लेनी है, और कहीं अगर अपने गोल मकसद पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं तो फोकस करना है। और इन्हीं चीज़ों को आप चेक करके करेक्ट करेंगे, ये वीक आपका अच्छा जाएगा। और अगर नहीं किया तो कुछ भी गलत नहीं होगा, लेकिन by the end of the week आपको ऐसे लग सकता है कुछ प्रोडक्टिव नहीं हुआ, ये वीक और अच्छा हो सकता था, हम अपने गोल मकसद को अचीव कर सकते थे लेकिन नहीं कर पाए। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ कप्स का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए कप्स के कार्ड्स हैं और कोई बहुत ग्रेट एनर्जी वाले कार्ड नहीं हैं। ये कार्ड भी अगेन मैं कहूँगी कि बैड नहीं है या फिर कुछ भी ख़राब होने की बात नहीं करता है, न्यूट्रल कार्ड है। इनफैक्ट ये कार्ड भी आपको यही बोलता है कि आप थोड़ा सा इमोशनली लो फील कर रहे हैं, नॉट बिकॉज कि आपकी लाइफ में कुछ इशू है, मसला है या फिर मेजर कोई चीज़ आपको प्रॉब्लम कर रही है, लेकिन इसलिए क्योंकि जो भी आसपास की चीज़ें हैं ना, वो आपको वो हैप्पीनेस, वो जॉय नहीं दे पा रही हैं। आप कहीं बहुत ही एक you know disinterested से रहते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है उसको लेकर बहुत एक बोर्डम आप महसूस कर रहे हैं, बहुत एक मोनोटनस सी लाइफ हो गई है, आपको लग रहा है कुछ ऐसा है ही नहीं जिससे कि एक्साइटमेंट हो या फिर आप एंथुजियास्टिकली कोई एक्टिविटी करें। तो देखिए जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। आप कॉन्शियस एफर्ट करके कुछ ऐसा करें जिससे कि एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आए, क्योंकि देखिए हम लोग एनर्जी बीइंग्स हैं, जिस भी एनर्जी में बहुत टाइम तक के लिए रहते हैं उसी एनर्जी में हम डीप चले जाते हैं। और जब हम इस तरीके की एनर्जी में जहाँ पे कोई भी चीज़ हमें एक एक्साइटमेंट और एंथुजियाज्म नहीं दे पा रही है और हम लो फील कर रहे हैं, तो फिर हम इसी में ही डीप जाते जाते हैं। अगर ये हाल फिलहाल शुरू हुआ है तो भी, और अगर बहुत टाइम से ऐसा महसूस कर रहे हैं तो भी, यानी कि दोनों ही सिनेरियो में अगेन आपने कुछ ऐसा ज़रूर करना है जिससे कि एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आए, यानी कि कुछ ऐसी एक्टिविटी में खुद को इन्वॉल्व करना है। हो सकता है कि आपका मन ना करे, आप बोले मैम मेरा मन ही नहीं कर रहा ना तो मैं करूँगा कैसे, करूँगी कैसे। You have to force yourself. देखिए क्या होता है ना, जब हमारा मूड अच्छा नहीं होता है, कोई हमारा लव्ड वन बोलता है कि चलो भाई बाहर घूमने चलते हैं, हम मना कर देते हैं क्योंकि हमारा मन ही नहीं होता है उस एनर्जी में से बाहर निकलने का। वो ज़बरदस्ती हमसे लड़ाई करके जब हमें बाहर ले जाते हैं और हम फ़न मज़ा मस्ती वाली एक्टिविटी में खुद को इन्वॉल्व करते हैं या फिर इन्वॉल्व होते हैं, तो फिर थोड़ी देर बाद ना हमें बड़ा अच्छा लगता है और हम उनको बोलते हैं thank you यार, आप हमें बाहर ले आए। लेकिन अगर हम घर में ही रहते, उसी एनर्जी में रहते, तो हम और ज़्यादा वर्स महसूस करते। यहाँ पे तो आपके फ्रेंड या फिर जो भी क्लोज वन थे वो फोर्स कर कर आपको बाहर ले आए, लेकिन हो सकता है ऐसी सिचुएशन हो जहाँ पे कोई भी आपको फोर्स ना करे इस एनर्जी में से बाहर निकलने के लिए, तो आपने खुद को ही फोर्स करना है। अगेन इस एनर्जी में से बाहर निकलने के लिए कुछ ऐसा ज़रूर करना है, फिर से मैं कहूँगी, जिससे कि आप एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट महसूस करें, यानी कि जो भी चीज़ें आपको हैप्पीनेस, जॉय देती हैं, आपने उनमें खुद को ज़रूर इन्वॉल्व करना है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए माउंटेन्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है स्टैंड योर ग्राउंड। तो जो भी आपका गोल है, जो भी आप चाहते हैं, उसके लिए आपने बहुत ही विल पावर, बहुत ही डिटर्मिनेशन के साथ एक्शन इनिशिएटिव्स लेने हैं। और देखिए दोनों ही फ्रंट्स में ना कहीं एक्शन इनिशिएटिव्स मिसिंग हैं। और आपने देखा है माउंटेन कुछ भी आ जाए, आंधी तूफान हिलता नहीं है अपनी जगह से। तो यही एनर्जीज आपके लिए भी चाहिए। और अगर इन एनर्जीज में रहेंगे, फिर से मैं कहूँगी विल पावर डिटर्मिनेशन के साथ अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे, by the end of the week आपको ऐसे लगेगा भाई वीक बहुत अच्छा गया, thanks to ma'am, thanks to the cards, in fact thanks to ma'am भी नहीं, thanks to the card, thanks to the universe. And astrology से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक्साइटमेंट, एंथुजियाज्म रहेगा और कहीं देखिए जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है, उसके लिए आप काफ़ी मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से एक नई बिगनिंग आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही है और ये नई बिगनिंग सब जेमिनीज के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि नए तरीके से आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। कुछ के लिए नई जॉब हो सकता है, कुछ के लिए नई जगह हो सकती है, नया कुलीग हो सकता है, नया कोई कोवर्कर हो सकता है। तो देखिए कुछ भी नई बिगनिंग हो सकती है। ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा और बहुत सारे चांसेस हैं कि ये नई बिगनिंग ही कहीं एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट लेकर आ रही है। ऑल इन ऑल ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी अपने गोल, अपने मकसद के लिए बहुत मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स आपकी तरफ से रिक्वायर्ड हैं आप लेते हुए दिख रहे हैं और एक ग्रोथ प्रोग्रेस या तो आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं या उसी से ही रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। तो दोनों ही फ्रंट्स के लिए वॉन्ड्स के कार्ड्स कहते हैं कि बहुत you know जो भी चीज़ आप चाह रहे हैं उसके लिए फायर यानी कि एनर्जी रहती हुई दिख रही है। हालांकि देखिए पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ का इंतज़ार आपको रह सकता है और जो भी कहीं अभी करंट हो रहा है उस पर आपका उतना फोकस नहीं है। आप कैसे अपने लॉन्ग टर्म गोल्स को अचीव करें, कैसे फ्यूचर में जो चाहते हैं उसको अचीव करें, उसके ऊपर आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। यानी कि लॉन्ग टर्म प्लानिंग आप करते हुए दिख रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स आप सेट करते हुए दिख रहे हैं। और जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि किसी चीज़ का इंतज़ार भी रह सकता है। फिर से देखिए जनरल रीडिंग है, ये इंतज़ार सब जेमिनीज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप राइट टाइम का वेट कर रहे हैं। होता है ना, हमें कभी-कभी लगता है कि भाई जब सही समय आएगा ना तभी हम कहेंगे ये बात, तभी हम करेंगे। तो इस तरीके से सही समय का इंतज़ार कर रहे हैं। कुछ के लिए ईमेल, मैसेज, फ़ोन कॉल का इंतज़ार कर रहे हैं, किसी के आने का इंतज़ार कर रहे हैं, या फिर पीछे आपने एफर्ट किया उसके आउटकम का इंतज़ार कर रहे हैं। तो देखिए दोनों ही चीज़ें फिर से कहूँगी रहती हुई दिख रही हैं। या तो किसी भी चीज़ का किसी भी लेवल पे इंतज़ार, या फिर you know कैसे आप फ्यूचर में जो चाह रहे हैं उसको अचीव करें। और कहीं ये कार्ड कहता है थोड़ा सा सब्र, थोड़ी सी पेशेंस आप ज़रूर रखें। हो सकता है बहुत सारे जेमिनीज you know ऐसी एनर्जीज़ में हैं और अगर नहीं हैं तो कार्ड आपको एडवाइस कर रहा है कि इत्मीनान से चीज़ों को करें, इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी ना करें। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए हर्मिट का कार्ड है।
और ये कार्ड कहता है रिट्रीट एंड रिचार्ज। तो देखिए, जो मैंने आपको अभी कहा वही कहीं गाइडेंस का कार्ड भी मैसेज दे रहा है। मैंने अभी आपको कहा कि इत्मीनान से चीज़ों को करें, जल्दबाजी ना करें। और हर्मिट का कार्ड भी कहता है रिट्रीट, यानी कि बैक सीट लें, बैक स्टेप लें और थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज में रहें। अगर बहुत ज़्यादा एफर्ट काफ़ी टाइम से किसी चीज़ के लिए कर रहे हैं और डिज़ायर्ड रिजल्ट नहीं मिला है तो अपनी बैटरीज़ को थोड़ा सा पहले चार्ज कर लें, यानी कि थोड़े टाइम के लिए उस चीज़ को छोड़ दें। एंड यकीन मानिए ये बड़ा एक अच्छा तरीका होता है अपनी एनर्जीज़ को शिफ्ट करने का, जो चाह रहे हैं उसको अचीव करने का। जब कॉन्स्टेंटली अगेन मैं कहूँगी हम एफर्ट करते जा रहे हैं, नहीं हमें वो चीज़ मिल रही होती है, तो कहीं सबकॉन्शियस लेवल पे हमारे मन में ये थॉट आता है कि शायद हम नहीं अचीव कर पाएंगे। और जब उसी एनर्जी से हम करते रहते हैं तो और ज़्यादा हम नहीं कर पाते हैं, फिर हम डिमोटिवेट होते हैं। और जब हम थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं और चीज़ों पे फोकस करते हैं, अपने माइंड को शिफ्ट करते हैं, अपनी एनर्जीज़ को शिफ्ट करते हैं और अपने आप को रिचार्ज करके फिर से उसी चीज़ पे फोकस करते हैं, एक्शन लेते हैं, तो हमें फिर पॉजिटिव आउटकम मिलता है। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड astrology से आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ का कार्ड बहुत ही स्ट्रॉन्ग रह के चीज़ों को डील करने की बात करता है और हो सकता है कि कुछ ऐसी ही आपकी एनर्जीज़ हैं, और अगर नहीं है तो फिर से कहूँगी जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में चल रहा है उसको लेकर अगर आप थोड़ा सा भी वीक हुए तो आप परेशान होंगे, लेकिन अगर आपने स्ट्रांगली चीज़ों को डील किया तो बहुत आसानी से अगर कुछ इश्यूज़ मसले हैं आप उनमें से निकल जाएंगे। इनफैक्ट देखिए ये कार्ड चैलेंजेस की भी बात करता है, तो चैलेंजेस इश्यूज़ मसले रह सकते हैं, कुछ के लिए बहुत ही छोटे मोटे रहेंगे, इक्का दुक्का के लिए बड़े भी रह सकते हैं। लेकिन फिर से मैं कहूँगी स्ट्रेंथ का कार्ड कहीं स्ट्रेंथ मेंटेन करने की बात करता है और किसी भी सिचुएशन में वीक और वल्नरेबल नहीं होने की बात करता है। यानी कि इशू मसले जो भी एक्सटर्नल लेवल पे चीज़ें हो रही हैं उनकी वजह से नहीं रहेंगे, इशू मसले रहेंगे कि आप वीक हो गए, आप वल्नरेबल हो गए। एंड हो सकता है कि थोड़ा सा गुस्सा, फ्रस्ट्रेशन भी आपको किसी इंसान, किसी चीज़, किसी सिचुएशन पे अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आ रहा है। और फिर से मैं कहूँगी अगर आपने लविंगली, कंपैशनेटली चीज़ों को डील किया, by the end of the ये वीक आपको लगेगा कि भाई बड़ा अच्छा गया और अपने ऊपर ना एक बड़ा गरूर होगा। जब भी, भी छोटा मोटा या कोई बड़ा भी चैलेंज आता है और हम बहुत विल पावर डिटर्मिनेशन के साथ उसको डील करते हैं, उस टाइम ज़रूर हम थोड़ा सा परेशान होते हैं, लेकिन जब हमें उसी में ही सक्सेस मिलती है तो बड़ी खुशी होती है कि कैसे हमने you know इतना मुश्किल काम भी कर लिया। तो इस वीक बस इसी चीज़ का ख्याल रखना है, मुश्किल से नहीं डरना, मुश्किल को डरा देना है। और फिर से मैं कहूँगी ऐसा करेंगे तो by the end of the week आपको बड़ी अच्छी फीलिंग होगी कि भाई वाओ, कितने आप स्ट्रांग हैं और कितने आपके अंदर एक हिम्मत है कि आप किसी भी चीज़ को डील कर सकते हैं। लेकिन अगर वीक हो गए तो फिर परेशान हो सकते हैं। तो फिर से बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली, सब्र के साथ, इत्मीनान के साथ आपने चीज़ों को डील करना है, विल पावर डिटर्मिनेशन रखनी है। ऐसा करेंगे ये वीक बहुत अच्छा जाएगा, लेकिन इस इनमें से किसी भी चीज़ में कमी हो गई तो परेशान होंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ कप्स का कार्ड है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में कहीं रिलेशनशिप्स, love, प्यार, मोहब्बत आपके लिए या तो बहुत अहम रह रहा है, या फिर आपको मिल रहा है किसी खास इंसान से, या अपने लव्ड वन क्लोज वन से, या फिर आप किसी खास इंसान या फिर अपने लव्ड वंस क्लोज वंस के लिए प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, या बहुत आपकी you know इन्हीं चीज़ों को लेकर एक गिविंग सी एनर्जीज रह रही हैं। अब थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए love relationship हो सकता है, कुछ के लिए you know आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, कुछ के लिए बच्चे हो सकते हैं जिनके लिए एक love केयर आप महसूस कर रहे हैं या फिर आपको उनकी तरफ से मिल रही है। बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल आप होते हुए दिख रहे हैं, लेकिन कहीं एक इमेच्योर सेंटिमेंट्स नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। बहुत मैच्योर इमोशंस हैं, बहुत मैच्योर फीलिंग्स आपकी रहती हुई दिख रही हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग किसी खास इंसान के साथ या फिर लव्ड वन क्लोज वंस के साथ रह रही है, या फिर इन्हीं चीज़ों पे फोकस है। कोई सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन या तो आप प्लान कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, या फिर आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आप you know आपकी पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, आप उसको एंजॉय कर रहे हैं। All in all personal front अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट अच्छा रहेगा, बुरा रहेगा, डिपेंड करेगा आप कैसे चीज़ों को डील कर रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए लेडी का कार्ड है और देखिए ये कार्ड कहता है enjoy growth and reap rewards. तो फिर से देखिए जो भी इन दोनों कार्ड्स की तरफ से आप लोगों के लिए गाइडेंस रही, इनफैक्ट देखिए प्रोफेशनल के लिए ज़्यादा है, पर्सनल में तो कोई गाइडेंस रही नहीं, उसको आप अप्लाई करेंगे तो आप ग्रोथ और अबंडेंस को अचीव करेंगे या फिर आपकी लाइफ में आएगी। कुछ के लिए by the end of this week रह सकता है, कुछ के लिए जो भी इस वीक हो रहा है उसी से रिलेटेड आगे चल के रह सकता है। एंड astrology से आप लोगों के लिए Gemini का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए लियोस, आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ वॉन्ड्स। तो सबसे पहली चीज़, नाइट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, ट्रैवल की बात करता है और कुछ ऐसा ही किसी ना किसी लेवल पे आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, या इसी से रिलेटेड एक सोच, एक प्लानिंग आपके मन में रह रही है। और अगर ऐसा नहीं है तो देखिए पीछे किसी भी चीज़ में आप स्टक महसूस कर रहे थे, बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे थे, उसमें से आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। कहीं बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं एंड थोड़े से इम्पल्सिव भी आप हो सकता है इस वीक रहें। और अगर ऐसा पाएँ आप लियोस तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब भी, भी हम इम्पल्सिव होते हैं, जल्दबाजी करते हैं, तो कहीं हम अच्छे से चीज़ों को समझ नहीं पाते हैं, हमारे डिसीजंस, हमारे चॉइसेस रॉन्ग हो जाते हैं और फिर बाद में हम रिग्रेट करते हैं। तो अगर इमीडिएट एक्शन लेना है ज़रूर लें, लेकिन थोड़ा सा सोच लें, थोड़ा सा चीज़ों को समझ लें, एकदम से जल्दबाजी ना करें। ओवरऑल के लिए देखिए आप फिर से मैं कहूँगी आगे बढ़ रहे हैं, कुछ पॉजिटिव चेंजेस भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ सकते हैं। अब देखिए पॉजिटिव चेंजेस सब लियोस के लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए हो सकता है चेंज ऑफ प्लेस हो रही है आपके वर्क से रिलेटेड, कुछ के लिए चेंज ऑफ जॉब हो सकती है, चेंज ऑफ लोकेशन हो सकती है, या फिर सिंपली आप अपने काम करने के तरीके को बदलना चाह रहे हैं। जो भी तीन चार चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा ये चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए बहुत ही माइनर छोटे मोटे चेंजेस होंगे, कुछ के लिए बड़े होंगे, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए देखिए पॉजिटिव चेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं और कहीं यही चेंजेस किसी ना किसी लेवल पे एक रेस्टलेसनेस भी दे सकते हैं। अब ये रेस्टलेसनेस किसी परेशानी की वजह से नहीं है। होता है ना जब हम एक ही काम को कर रहे होते हैं एक ही तरीके से, तो कहीं हमारा एक कंफर्ट जोन हो जाता है। अब जब हम नए तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं, अगेन ये मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, किसी भी तरीके का इनफैक्ट चेंज आता है, चाहे वो जितना भी अच्छा हो, लेकिन हम उसके बारे में इतना जानते नहीं होते हैं, तो एक रेस्टलेसनेस सी हो जाती है, एंग्जाइटी सी हो जाती है। तो उस तरीके की एनर्जीज हैं। All in all professional front ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट देखिए बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी रह सकता है। और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आप जोश में होश ना खोएं, ओवर एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट में कोई भी काम ना करें, क्योंकि फिर से देखिए जब ऐसी एनर्जीज़ में हम कुछ भी करते हैं हम अच्छे से चीज़ों को समझ नहीं पाते और बाद में फिर हम परेशान होते हैं। तो थोड़ा सा रुक के चीज़ों को समझ लें, उसके बाद ही कोई बड़ा एक्शन इनिशिएटिव लें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और देखिए ये कार्ड भी मूवमेंट की बात करता है, तो पक्का लियोस किसी ना किसी लेवल पे कोई तो मूवमेंट हो रही है। अब देखिए मूवमेंट का मतलब सिर्फ ट्रैवल ही नहीं होता, बहुत सारे लोग देख रहे हैं अब सब लियोस इस वीक ट्रैवल करेंगे ये पॉसिबल नहीं है।
बट येस, काफ़ी सारे लियोज के लिए ट्रैवल इस वीक प्रोफेशनल, पर्सनल किसी भी फ्रंट की वजह से रह सकती है। और फिर से इस चीज़ को क्लियर कर दूं, या तो आप वाकई में ट्रैवल कर रहे हैं या अगर ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है, सोच चल रही है, तो भी ये कार्ड्स आ जाते हैं। तो कुछ ऐसा भी आपके प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट में रह सकता है जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी आप you know travel कहीं करना चाह रहे हैं, उससे रिलेटेड प्लानिंग है, उससे रिलेटेड सोच है, और लिटरल ट्रैवल तो हो सकता है आप कर ही रहे हैं, वो तो कार्ड्स बहुत क्लियरली बता ही रहे हैं। अब अगर पर्सनल फ्रंट में भी ट्रैवल नहीं रह रही है तो इमोशनली, मेंटली किसी भी चीज़ पे स्टक थे, उन उसमें से बाहर नहीं निकल पा रहे थे, या फिज़िकल लेवल में भी किसी सिचुएशन में स्टक थे और बड़ी कोशिश करते बाहर नहीं निकल पा रहे थे, तो इस वीक आप पर्सनल फ्रंट में भी उससे बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। अगेन देखिए, ये कार्ड भी कहीं पॉजिटिव चेंजेस नहीं, ये पॉजिटिव चेंजेस की बात नहीं करता है, ये सिर्फ चेंजेस की बात करता है। प्रोफेशनल फ्रंट का कार्ड कहीं पॉजिटिव चेंजेस की बात करता है और पर्सनल फ्रंट का कार्ड पीछे जो भी इश्यूज थे, मसले थे, चैलेंजेस थे, उनसे आगे बढ़ने की बात करता है। आगे क्या होगा ये हम नहीं कह सकते हैं, बट ये एक ट्रांजिटरी सा फेज है जहाँ पे एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन या फिर एक चीज़ जो आपको किसी भी लेवल पे बॉदर कर रही थी उसमें से आप बाहर निकल रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि अब प्रॉब्लम ख़त्म हो गई, लेकिन पता नहीं अभी आगे क्या होगा, तो थोड़ा सा आप प्रिपेयर्ड रहें, ओवर कॉन्फिडेंट ना हो। एंड एक you know फिर से ट्रांजिटरी फेज रहता हुआ दिख रहा है, चेंजेस रहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए पर्सनल फ्रंट में भी चेंजेस सबके लिए डिफर करेंगे, कुछ के लिए चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है, चेंज ऑफ रेजिडेंस हो सकता है, अगेन हो सकता है या फिर आप चाह रहे हैं या फिर उसकी प्लानिंग कर रहे हैं, कुछ भी इन तीनों में से रह सकता है। फिर से मैं रिपीट करूं, change of place, change of residence, change of location तो एक ही चीज़ हो गई। तो जो भी मेरे माइंड में आए मैंने कहा इसी तरीके के चेंजेस रह सकते हैं और इन्हीं चेंजेस को लेकर फिर से रिपीट करूंगी, आप ट्रांजिटरी फेज में रहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि जहां आपको पहुंचना है, जाना है, वहीं आप वहां आप पहुंचे नहीं है, लेकिन पुरानी चीज़ें जो आपको सर्व नहीं कर रही थी या किसी लेवल पे बॉदर कर रही थी, परेशान कर रही थी, उनको ज़रूर आप पीछे छोड़ रहे हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए नाइट का कार्ड है। अब देखिए नाइट्स भी कहीं मूवमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, आपके लिए प्रोफेशनल फ्रंट में भी नाइट का कार्ड है, तो कुछ तो मूवमेंट लियोस पक्का you know इस वीक हो रही है। और नीचे मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं कि क्या मूवमेंट हो रही है या फिर you know कितना आप रिलेट कर पा रहे हैं इन कार्ड से। और ये कार्ड कहता है बी ब्रेव एंड करेजियस, तो जो भी काम करें बहुत करेजियसली करें, बहुत बोल्डली करें, डरें ना, घबराएं ना। एक कहावत है हिंदी में, जो डर गया सो मर गया, और वही एप्लीकेबल है आपके लिए इस वीक। अगर थोड़ा सा भी आप घबरा गए, डर गए, नर्वस हो गए तो फिर आप परेशान होंगे, और अगर आपने बहुत बोल्डली करेजियसली चीज़ों को डील किया तो बस बल्ले बल्ले आपका वीक अच्छा जाएगा, आप बहुत अच्छे से चीज़ों को मैनेज कर लेंगे।
एंड astrology से आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है। इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ईगो। तो सबसे पहली चीज़ ये कार्ड कहता है कि ईगो की वजह से स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ मसले, कुछ इश्यूज हो सकते हैं। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि आप किसी चीज़ को लेकर बहुत ब्लाइंड हो रहे हैं। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है उनकी आंखों में पट्टी बंधी हुई है। होता है ना कभी-कभी हम अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करने के लिए इतने ज़्यादा फोकस हो जाते हैं कि हम गलत तरीके से भी चीज़ों को कर लेते हैं, या फिर जो चीज़ें ठीक नहीं होती हैं हम उनको ले आँखों में पट्टी बांध लेते हैं। देखिए ये जो एक एग्जाम्पल मेरे माइंड में आया, मैंने आपको कहा कोई भी चीज़ हो सकती है जिसके लिए आंखों में पट्टी बांधी हुई है, मतलब आप देखना ही नहीं चाह रहे हैं, नॉट दैट आप इग्नोर कर रहे हैं, बट आपको लग रहा है यार अपना काम कर लो, अपने you know जो भी चाह रहे हैं उसका रिजल्ट मिल जाए, उसका आउटकम हो जाए, और उस पर आप ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। और देखिए अगर ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि ऐसी एनर्जी से बहुत शॉर्ट टर्म हमें एक खुशी मिलती है, हैप्पीनेस मिलती है, या फिर एक पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। लॉन्ग टर्म में हम परेशान होते हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई इंसान है जो आपको थोड़ा सा कंट्रोल कर रहे हैं, डोमिनेट कर रहे हैं, और ये प्रोफेशनल फ्रंट की मैं बात कर रही हूँ। और देखिए जब भी, भी कोई इंसान ऐसे कर रहा हो ना, तो हमें उसी टाइम उनको करेक्ट करना चाहिए। बहुत सारे लोग बोलेंगे मैम अगर बॉस हैं तो हम क्या करें। देखिए I know बॉस को हमने रिगार्ड करना है, रिस्पेक्ट करनी है, but at the same time अपनी बॉडी लैंग्वेज से या किसी भी तरीके से हम उनको कन्वे कर सकते हैं कि भाई हम नहीं टॉलरेट करेंगे, क्योंकि जब हम डर जाते हैं ना तभी हम परेशान होते हैं। एक हिंदी में कहावत है ना, जो डर गया सो मर गया। और इसका मतलब ये नहीं है कि हम बिल्कुल उल्टा सीधा मुंह पे बोलना शुरू कर दें, but yes you know we have to create healthy boundaries. और जो एक और चीज़ ये कार्ड कहता है कि हो सकता है कि आप ही किसी चीज़ को लेकर बहुत ऑब्सेसिव हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आप एफर्ट कर रहे हैं या जो भी आपका गोल है जिसके लिए आप एफर्ट कर रहे हैं उसको लेकर बहुत ऑब्सेसिव हो रहे हैं। आपको लग रहा है कि बस ये तो मुझे आउटकम चाहिए ही चाहिए, कुछ भी हो जाए ये तो मुझे अचीव करना ही करना है, which is a very good thing. हमें विल पावर रखनी चाहिए, हमें फोकस्ड होना चाहिए, लेकिन जब यही चीज़ें ओवर हो जाती हैं ना तो फिर वो ऑब्सेशन बन जाती हैं। और देखिए obsession is a negative energy, negative energy positive result नहीं लेकर आती है। और इन्हीं एनर्जीज़ की वजह से इतना एक स्ट्रेस, टेंशन हो जाता है हम आउटकम से। यहाँ पर देखिए मैं आउटकम का एग्जाम्पल दे रही हूँ, लेकिन कोई भी चीज़ हो सकती है जिससे हम बड़े अटैच हो जाते हैं तो फिर हम परेशान होते हैं।
और ये भी हो सकता है कुछ के लिए कि किसी चीज़ को लेकर बहुत एक एडिक्शन हो रही है, वर्कोहॉलिक हो रहे हैं, जितना काम कर सकते हैं उससे भी ज़्यादा कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर एक्चुअली में मैं आपको बता रही हूँ कि किस किस रीज़न की वजह से स्ट्रेस हो सकता है, लेकिन ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड कहीं स्ट्रेस की बात करता है। और जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई, अगर आप भी इनमें से किसी भी चीज़ को पाएँ तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए इन चीज़ों को अगर आपने चेक करके करेक्ट कर लिया तो ये वीक आपका बड़ा अच्छा जाएगा। जो भी चीज़ आपको स्ट्रेस दे रही है, टेंशन दे रही है, वो बहुत ही you know आसानी से आप ओवरकम कर पाएंगे, आप रिलैक्स फील करेंगे। लेकिन अगर इन्हीं चीज़ों को आपने चेक करके करेक्ट नहीं किया तो फिर आप परेशान होंगे, क्योंकि देखिए ईगो का कार्ड कहीं राइडर वेट में डेविल का कार्ड है और डेविल का कार्ड कहीं स्ट्रेस टेंशन की बात करता है। अब रीजंस मैंने आपको बता दिए, फिर से एक बार रिपीट करूं, ईगो तो है ही है एक रीज़न। दूसरा रीज़न है आप बहुत ऑब्सेसिव हो रहे हैं, जो भी कर रहे हैं आप कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए रेडी नहीं है, या तो आप कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं या फिर कोई आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा अटैच हो रहे हैं किसी भी चीज़ से। तो देखिए किसी भी चीज़ को लेकर इनमें से कोई भी चीज़ पाएँ तो उसको चेक करके करेक्ट करेंगे, ये वीक आपका ठीक जाएगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बहुत जल्दबाजी में है भाई, आप बहुत ही जल्दबाजी में हैं और ये जल्दबाजी सब वर्गोस के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए जल्दबाजी कहीं जाने की हो सकती है, कुछ के लिए काम करने की हो सकती है, कुछ के लिए अगेन कोई भी हो सकती है सिचुएशन, क्योंकि फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, पॉसिबल नहीं है कि मैं सारी सिचुएशंस आपको बताऊँ, बट येस जल्दबाजी आप कर रहे हैं और अगर ऐसा आप भी पाएँ वर्गोस तो ज़रूर इसको चेक करके करेक्ट करें। आपसे बात करते करते एक दो सिनेरियोज और you know mind में आए, जैसे होता है ना जल्दी जल्दी हम शॉपिंग कर रहे हैं, बहुत टाइम से कोई चीज़ खरीदना चाह रहे हैं, हमने जल्दी जल्दी बिना सोचे समझे कर लिया, या you know किसी के घर जाना है या ट्रैवल करना है तो बड़ी जल्दी जल्दी में प्लान बना लिया, विच इज़ फाइन, कभी कभी हो जाता है, बट पॉज करके अच्छे से समझ लें कि भाई आप क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। हालांकि देखिए ये कार्ड कहता है कि आप बहुत क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि आप कंफ्यूज्ड हैं। इनफैक्ट अगर कोई कंफ्यूजन है तो उसको भी आप हटाते हुए दिख रहे हैं। आप बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, अपने गोल, अपने मकसद को अपने सामने रखते हुए बहुत ही कंसंट्रेशन के साथ आप उस डायरेक्शन में जाते हुए दिख रहे हैं, which is again very good. But थोड़ा सा फिर से मैं कहूँगी पॉज करके या you know mind में ही इस चीज़ की चेकिंग कर लें कि कहीं ऐसा तो नहीं आप ओवर लॉजिकल हो रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं आप ओवर माइंड से चल रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं आप इतने ब्लंट और स्ट्रेट फॉरवर्ड हो रहे हैं कि आपके लव्ड वंस को आपकी बातें हर्ट कर रही हैं।
कहीं ऐसा तो नहीं कि आप बिल्कुल भी इमोशंस और फीलिंग्स को कंसिडर ही नहीं कर रहे हैं, और अगर ऐसा पाएँ तो फिर से कहूँगी चेक करके करेक्ट करें। Otherwise knight of swords is a neutral card, मतलब ये कार्ड कहता है कि बहुत तेज़ी से या तो चीज़ें हो रही हैं, बहुत स्पीड से चीज़ें हो रही हैं, या फिर बहुत स्पीड से आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं और क्लैरिटी के साथ करना चाह रहे हैं, इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं, या फिर आप इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स को अपने ऊपर बिल्कुल भी हावी नहीं होने दे रहे हैं। Again which is a very good thing, but heart और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें। और यस, एक और चीज़ याद आई कि आप इस वीक ट्रैवल कर सकते हैं या ट्रैवल से रिलेटेड आपकी प्लानिंग बन सकती है, और सडन चेंजेस भी पर्सनल फ्रंट में किसी भी लेवल पे हो सकते हैं, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है, छोटे मोटे सडन चेंजेस ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं, लेकिन कुछ के लिए, इक्का दुक्का के लिए कोई बड़ा भी सडन चेंज रह सकता है। अब सडन चेंज सबके लिए डिफर करेगा। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है वाइट विच का कार्ड है और ये कार्ड कहता है बी द लाइट. तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है कि किसी से ना बियॉन्ड द पॉइंट किसी भी चीज़ की उम्मीद या एक्सपेक्टेशन ना करें। इस कार्ड में आउल बना हुआ है और आउल कहीं विजडम को रिप्रेजेंट करता है, तो आपने अपनी विजडम से, अपनी समझ से चीज़ों को करना है और आपने लोगों को रास्ता दिखाना है। लोगों के ऊपर डिपेंड ना करें कि वो आपको रास्ता दिखाएंगे, वो आपको गाइड करेंगे। और बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ, बहुत ही पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड के साथ आपने चीज़ों को डील करना है। एंड astrology से आप लोगों के लिए Capricorn साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें ही कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एस ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे चैलेंजेस, छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान ना हो, क्योंकि कभी भी ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि लाइफ में हर चीज़ हमारे हिसाब से हो, कोई इशू कोई मसला ही ना हो। बट देखिए जब भी, भी जो भी इशू हमारी लाइफ में आता है उसको हम कैसे डील करते हैं, उसको लेकर हमारा स्टेट ऑफ माइंड क्या है, उसको लेकर हम खुद को क्या कहते हैं, एक्चुअली ये चीज़ें डिटरमिन करती हैं कि उस इशू को लेकर हम कितना परेशान होंगे या फिर कितना ईजिली हम उसको ओवरकम कर लेंगे। और आप लोगों के लिए यहाँ पे एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो बहुत ही क्लियर मैसेज है। अगर आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, जो भी सिचुएशन थोड़ी सी चैलेंजिंग आपके प्रोफेशनल फ्रंट में है उसको लेकर इमोशनल नहीं होते हैं, सेंटिमेंटल नहीं होते हैं, कंफ्यूज नहीं होते हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि लॉजिकली चीज़ों को अगर आप डील करते हैं, आप कहीं क्लैरिटी रखते हुए हर चीज़ को डील करते हैं, तो जो भी इश्यूज़ मसले हैं बहुत ईजिली आप उनको ओवरकम कर लेंगे और कहीं जो भी चैलेंजेस हैं उनमें आपकी विक्ट्री होगी, उनमें आप जीतेंगे। क्योंकि देखिए यहाँ पर सोर्ड के कार्ड में क्राउन भी है।
तो जहां एक तरफ एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड चैलेंजेस की बात करता है, वहीं विक्ट्री की भी बात करता है। लेकिन विक्ट्री तभी मिलेगी जब हम बहुत क्लैरिटी और लॉजिक के साथ चीज़ों को डील करेंगे और हम गिव अप नहीं करेंगे, हम हंड्रेड परसेंट अपना एफर्ट करेंगे। तो इन्हीं सब चीज़ों का ख्याल रखें। By the end of the week आपको बड़ी अच्छी फीलिंग होगी, क्योंकि देखिए जब चैलेंज आता है हम परेशान ज़रूर होते हैं, लेकिन जब हम बहुत बोल्डली, बहुत एसर्टिवली चीज़ों को डील करके उसको ओवरकम करते हैं, हमारी जीत होती है, तो वो जो एक खुशी होती है ना, वो बिल्कुल अलग सी होती है। तो इस तरीके की एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती हैं। फिर से मैं कहूँगी, अगर आप लॉजिकली चीज़ों को डील करें, माइंड से चीज़ों को डील करें, इमोशनल सेंटिमेंटल ना हो, गिव अप ना करें। लेकिन अगर आपने इन्हीं चीज़ों का ख्याल नहीं रखा तो थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। और देखिए दोनों ही फ्रंट्स के लिए सोर्ड्स के कार्ड्स हैं, तो दोनों ही फ्रंट्स में कुछ ना कुछ चैलेंज इस वीक रह सकता है। और मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में कहा कि इस चीज़ को सुन के आपने बिल्कुल भी नहीं परेशान होना है, आपने थोड़ा सा मेंटली खुद को प्रिपेयर करना है कि भाई इमोशनल नहीं होंगे दोनों ही फ्रंट्स में, क्योंकि दोनों ही फ्रंट्स में सोर्ड्स के कार्ड्स हैं। और खासकर पर्सनल फ्रंट की बात करें तो ना आप चीज़ों से, लोगों से, सिचुएशन से कहीं भागते हुए मुझे दिख रहे हैं। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में जो फिगर है वो लिटरली you know चुपचाप सीक्रेटली जैसे भाग रहे हों। तो कहीं आप चीज़ों को अपफ्रंट होके नहीं फेस करना चाह रहे हैं, आप कहीं you know courageously नहीं सामने से डील करना चाह रहे हैं, आप कहीं उनको अवॉइड कर रहे हैं, आप कहीं उनको इग्नोर कर रहे हैं। और देखिए जब भी हम ऐसी एनर्जीज में होते हैं ना, हमें लगता है कि ऐसा करके हम उस इशू प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे। Solve is actually not the right word, मतलब उसको हम अवॉइड कर लेंगे, लेकिन बैक एंड में ना वो इशू, वो मसला बड़ा होता रहता है और एक दिन इतना बड़ा होके हमारे सामने आ जाता है कि हम चाह के भी नहीं उसको ठीक कर पाते हैं। एक इंग्लिश में कहावत है, stitch in time saves nine, यानी कि जब छोटा मोटा इशू, छोटा मोटा मसला है, उसी टाइम अगर आप सॉल्व कर लेंगे तो उसका बड़ा, उसको बड़ा होने से आप रोक लेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक रखें। एंड दूसरी चीज़, ये कार्ड cheating की बात करता है। अब cheating वर्ड सुनकर भी नहीं परेशान होना है, क्योंकि कार्ड्स गाइडेंस के लिए होते हैं, तो आपने इससे गाइडेंस लेनी है। हर इंसान को लिटरली नहीं आपने इस वीक ट्रस्ट करना, थोड़ा सा कॉशियस रहना है, थोड़ा सा अलर्ट रहना है। किसी इंसान पे डाउट हो रहा है तो फिर you know और ज़्यादा कॉशियस रहें, क्योंकि कितनी बारी होता है ना, जब कोई ऐसी चीज़ हो जाती है तो हम खुद को बोलते हैं यार मुझे पता था, मुझे लग रहा था कि वो इंसान ठीक नहीं है, या फिर उस टाइम पे मुझे ये नहीं करना चाहिए था, लेकिन फिर भी मैंने करा। तो यहीं पे देखिए कार्ड्स की एक कार्ड्स का एक रोल भी होता है कि आपको डाउट है, लेकिन कई बारी हम उतना कॉशियसली चीज़ों को नहीं डील कर पाते हैं, लेकिन जब हम कार्ड में भी वही चीज़ देख लेते हैं तो हम एक्स्ट्रा कॉशियस हो जाते हैं और जो भी इशू मसला हो सकता है इन्हीं एनर्जीज़ की वजह से उसको हम अवॉइड कर पाते हैं, उसको हम अपनी लाइफ में नहीं आने देते हैं। तो देखिए यहाँ पर फिर से मैं कहूँगी कि किसी भी इंसान पे डाउट है तो प्लीज़ उनसे थोड़ा दूर रहें, उनकी हर बात को लिटरली ना लें या फिर उनसे कॉशियस रहें। और ये कार्ड कहीं मैनिपुलेटिव एनर्जीज़ की भी बात करता है। यहाँ पे देखिए आपकी भी एनर्जीज हो सकती हैं कि आप जो भी लोग आपके आसपास हैं, क्योंकि ये पर्सनल फ्रंट के लिए है तो क्लोज वन लव्ड वंस हैं, उनको किसी लेवल पे मैनिपुलेट कर रहे हैं, या फिर आपका कोई क्लोज वन आपके पर्सनल सर्कल में कोई इंसान है जो आपको मैनिपुलेट कर रहे हैं। अब दोनों ही सिनेरियो में अगर हेल्दी मैनिपुलेशन है, यानी कि आपके इंटेंशंस ठीक हैं, कोई बात नहीं, क्योंकि इस दुनिया में ना बिल्कुल सिंप्लिसिटी के साथ चीज़ें नहीं चलती हैं। कभी-कभी हमें टेढ़ी उंगली से भी घी निकालना पड़ता है और ये ठीक है एज़ लॉन्ग एज़ हमारे इंटेंशंस, हमारे मोटिव्स ठीक हैं। और इसी तरीके से अगर आपको लगे कि भाई जो भी इंसान आपके पर्सनल फ्रंट में आपको मैनिपुलेट करें उनके इंटेंशंस ठीक हैं, कोई बात नहीं, लेकिन ज़रा सा भी लगे कि उनके इंटेंशंस ठीक नहीं हैं तो फिर कॉशियस रहें और कॉन्शियस रहें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए डायरेक्शन गार्जियन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है चूज़ योर पाथ। तो जो भी डिसीजन लें, जो भी चॉइस लें, बहुत वाइजली लें। और अगर आप कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना अवॉइड कर रहे हैं फॉर वट एवर रीज़न, तो उसको ना अवॉइड करें, क्योंकि देखिए जब हम डिसीजन चॉइसेस लेना अवॉइड करते हैं तो कहीं ना कहीं हम अपने फ्यूचर में जो भी चीज़ें हमें मिल सकती हैं, हम अचीव कर सकते हैं, उनको भी डिले कर रहे होते हैं। क्योंकि जो हमारा फ्यूचर होता है, जो आज हम डिसीजन चॉइसेस ले रहे हैं, उसका ही आउटकम होता है। तो प्लीज़ डिसीजन चॉइस अगर लेने की ज़रूरत है किसी भी लाइफ के एरिया में, उसको डिले ना करें, ज़रूर लें। चूज़ योर पाथ कार्ड कहता है, तो जो भी आप चाहते हैं उसके लिए क्या पाथ आपको लेना है वो ज़रूर इस वीक आप चूज़ करें। एंड astrology से आप लोगों के लिए सेकेंड हाउस का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ पेंटिकल्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत सेफ, बहुत सिक्योर होकर चीज़ों को करना चाह रहे हैं। यानी कि जब तक आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हैं, आप एक्शन नहीं ले रहे हैं जो भी आप पाना चाहते हैं, जो भी आपका गोल है उसके लिए, या फिर अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही है तो भी आप अगेन मैं कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि भाई you know आप कोई भी रिस्क ना लें और कहीं इसमें कोई इशू तो नहीं होगा, कहीं आप आगे चल के परेशान तो नहीं होंगे, which is a very good thing. देखिए, हमें ऐसे ही चीज़ों को डील करना चाहिए, लेकिन कोई चीज़ जितनी भी अच्छी हो, जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो हमें परेशान करती है। इसी तरीके से जब हम ओवर सेफ होकर चीज़ों को डील करना चाहते हैं या फिर कर रहे होते हैं, हम एक्शन ही नहीं ले पाते हैं, हम बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ को मिस कर देते हैं, बहुत सारी चीज़ें जो हम कर सकते हैं अपने प्रोफेशनल फ्रंट को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए वो नहीं कर पाते हैं। तो अगर ऐसा आप पाएँ, ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। ओवरऑल देखिए, Knight of Pentacles is not a negative card, it is a very positive card. ये कहीं एक फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की बात करता है, फाइनेंशियल सिक्योरिटी की बात करता है, जो इस वीक किसी भी लेवल पे या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर आप अचीव करना चाह रहे हैं, और उसी से ही रिलेटेड जो भी रिक्वायर्ड है आप उसको अगेन करना चाह रहे हैं या फिर किसी लेवल पे कर रहे हैं, लेकिन फिर से कहूँगी ओवर सेफ सिक्योर होके कर रहे हैं। ऐसे में आप 100% नहीं एक्शन इनिशिएटिव्स, 100% एक्शन इनिशिएटिव्स तो नहीं बोलूँगी, 100% अपनी पोटेंशियल को नहीं यूटिलाइज कर पाएंगे, तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और बहुत अच्छे से प्लानिंग भी आप करते हुए दिख रहे हैं। और इस कार्ड की तरफ से अगर मैं एडवाइस कहूँ तो यही है कि जो भी काम करें अच्छे से प्लानिंग करें, रिस्क ना लें, चांस ना लें, but at the same time over safe over secure होकर भी ना चीज़ों को डील करें, एक मॉडरेट एनर्जीज रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहीं हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है, कहीं नए सिरे से चीज़ों के शुरू होने की बात करता है। इनफैक्ट हो सकता है कि कोई नई चीज़ या तो आपके पर्सनल फ्रंट में हो रही है या फिर आप कर रहे हैं या फिर आप चाह रहे हैं, और कहीं ये नई चीज़ किसी लेवल पे एक हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन आपको देती हुई दिख रही है। अपने लव्ड वंस के साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा मिल रहे हैं, कोई सेलिब्रेशन कुछ स्कॉर्पियोज की लाइफ में हो सकती है, ये सेलिब्रेशन सबके लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आप अपने किसी लव्ड वन को विजिट कर रहे हैं या फिर आपका लव्ड वन आपको विजिट कर रहा है, या फिर कोई सेलिब्रेशन ऑलरेडी है आप उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग रह रही है, या फिर कोई सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन आप प्लान कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। All in all personal front में एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन रहती हुई दिख रही है। आप बहुत चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर इमोशनल हो रहे हैं। love, प्यार, मोहब्बत आपके लिए अहम रह रहा है, या तो किसी खास इंसान के लिए या फिर ओवरऑल अपने लव्ड वंस के लिए आप love, केयर, प्यार, मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, या फिर आपको किसी खास लव्ड वन या अपने लव्ड वंस, क्लोज वंस की तरफ से love, केयर, प्यार, मोहब्बत मिल रहा है। All in all personal front बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट प्रोफेशनल फ्रंट भी अच्छा है, कुछ भी गलत नहीं है, बस जो भी मैंने आपको बताया आप थोड़ा सा उसका ख्याल रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए ऑटम का कार्ड है और ये कार्ड कहता है release the old and rest.
तो जो भी पुरानी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, बॉदर कर रही हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आप उनको रिलीज़ करें। वैसे भी देखिए पर्सनल फ्रंट में नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे हो रही है या फिर चाह रहे हैं या कर रहे हैं, और ऐसे में ऑल द मोर इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि पुराने बैगेज को आप कैरी फॉरवर्ड ना करें, नहीं तो जो नई बिगनिंग होती है ना उसमें भी एक खलल सा आ जाता है, यानी कि उसको भी आप अच्छे से नहीं इंजॉय कर पाते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है अगेन पुरानी चीज़ों को, यहाँ पर पुराने इमोशंस, सेंटिमेंट, सिचुएशन, कोई इंसान हो सकता है, किसी इंसान की कोई बात हो सकती है, कोई भी चीज़ है जो आपको किसी भी लेवल पे बॉदर कर रही है, उसको ज़रूर आप लेट गो करें। एंड astrology से आप लोगों के लिए Sagittarius साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशन फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द एम्प्रेस। क्या बात है Sagittarius, Empress का card is one of the best card in the deck और मेरा फेवरेट कार्ड है। ये कार्ड कहीं कंफर्ट की बात करता है, लग्जरी की बात करता है, हैप्पीनेस, जॉय की बात करता है, कहीं बहुत एक एप्रिसिएशन भी अपने वर्क फ्रंट में चीज़ों को लेकर मिलने की बात करता है। मैंने वर्क फ्रंट इसलिए कहा क्योंकि ये प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड है। एंड दूसरी बात, ये कहीं पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट की भी बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। अब देखिए जनरल रीडिंग है, सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस, सिनेरियो सबके लिए डिफर करेंगे। पीछे किसी भी चीज़ के लिए अगर आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में एफर्ट कर रहे थे, आपको वो पॉजिटिव आउटकम मिलता हुआ दिख रहा है, पॉजिटिव रिजल्ट मिलता हुआ दिख रहा है और कहीं बड़े ही you know comfortable होके आप चीज़ों को कर रहे हैं, कहीं एक लग्जरी भी रहती हुई दिख रही है, यानी कि you know आप एफर्ट कम कर रहे हैं, आपको रिजल्ट ज़्यादा मिल रहा है। बहुत एक फर्टाइल कंड्यूसिव ग्राउंड आपके you know काम से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। फर्टाइल सॉइल का क्या मकसद होता है? देखिए जब आप फर्टाइल सॉइल में कोई भी बीज बोते हैं उसमें आपको ज़्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ता है, आप थोड़ा सा भी नर्चर करते हैं, थोड़ा सा भी नरिश करते हैं, पौधे उगाते हैं। लेकिन अगर बंजर ज़मीन होती है तो आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो देखिए इस वीक जैसे कि मैंने अभी आपको कहा फर्टाइल ग्राउंड मिलता हुआ दिख रहा है, यानी कि थोड़ा सा भी एफर्ट आपको अच्छा रिजल्ट, अच्छा आउटकम देता हुआ दिख रहा है। क्योंकि एम्प्रेस फीमेल है, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई फीमेल है जिनकी तरफ से काफ़ी एक सपोर्टिव कोऑपरेटिव एनर्जीज हैं।
एंड अदरवाइज इन जनरल ही जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनकी तरफ से या फिर किसी खास लव्ड वन, क्लोज वन की तरफ से आपको एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिलती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, लेकिन पर्सनल फ्रंट में कुछ इश्यूज, मसले रह सकते हैं। अब देखिए ये इश्यूज, मसले, प्रॉब्लम सबके लिए डिफर करेंगी। अब प्रॉब्लम वर्ड को सुन के परेशान नहीं होना, नीचे कमेंट सेक्शन में मत लिखना कि मैम आप हमेशा हमारी रीडिंग नेगेटिव करते हो। मैं नहीं रीडिंग नेगेटिव करती। देखिए लाइफ है, कोई भी सिचुएशन आ सकती है, हमेशा हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं होंगी, कभी जैसा हम चाहते हैं वैसी नहीं भी होंगी चीज़ें, कभी हम किसी की बात को लेकर हर्ट भी हो जाएंगे। और यहाँ पर जो भी कार्ड सिचुएशन बता रहे हैं मैं सिर्फ उसको रीड कर रही हूँ और आपको बता रही हूँ कि इस सिचुएशन में आप कैसे चीज़ों को डील करके अपने आप को बेहतर कर सकते हैं, अपने आप को इस सिचुएशन में से निकाल सकते हैं। तो देखिए इस कार्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप पर्सनल फ्रंट में गाइडेंस लें तो किसी भी इंसान, किसी भी चीज़ से हाई एक्सपेक्टेशन ना रखें, बहुत ज़्यादा उम्मीदें ना रखें, क्योंकि ये कार्ड कहता है कि आप हर्ट हो सकते हैं और हर्ट हम तभी होते हैं जब हम ओवर लोगों के साथ करते हैं, आउट ऑफ द वे जाके लोगों की हेल्प करते हैं या फिर उनकी केयर करते हैं और फिर कहीं मन ही मन हम एक्सपेक्टेशन करने लगते हैं कि भाई ये भी हमारे साथ ऐसे ही करेंगे, और जब वो वैसा नहीं करते तो हम परेशान होते हैं। और दूसरा, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, भाई जो हम चाह रहे हैं वो हो जाए तो हम बड़े खुश हो जाते हैं, जैसे ही कुछ भी हमारे हिसाब से नहीं हुआ हम परेशान हो जाते हैं और हम इस चीज़ को रियलाइज़ ही नहीं कर पाते कि भाई अगेन हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं चलेंगी और इसमें क्या हम बेस्ट कर सकते हैं, इसमें क्या लर्निंग है। क्योंकि देखिए हर चैलेंज में, हर प्रॉब्लम में there is a hidden blessing, there is a hidden you know beautiful thing, और वो आपको तभी मिलती है जब वो चैलेंज आपकी लाइफ में आता है और आप उसमें वो लर्निंग देखते हैं, उसमें से आप क्या लेसन ले सकते हैं, आपको मिल रहा है, आप उसको देखते हैं। अगर आप सिर्फ प्रॉब्लम पे फोकस करते हैं, क्रिप करते हैं, तो फिर आप और परेशान होते हैं। तो फिर से कहूँगी कि पर्सनल फ्रंट में आपने बहुत उम्मीदें नहीं रखनी हैं और जो भी चीज़ें आपके हिसाब से नहीं होनी हैं, हो रही हैं, आप इस चीज़ को लेकर एक एश्योरेंस रखें कि जब आपके हिसाब से नहीं हो रही तो यूनिवर्स के हिसाब से हो रही हैं। And there is a hidden blessing, there is a hidden beautiful thing for you, और आप उस चीज़ को ढूंढने की कोशिश करें। यकीन मानिए ये वीक आपका बहुत अच्छा जाएगा। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से आप लोगों के लिए एयर गार्डियन का कार्ड है और ये कार्ड कहता है शिफ्ट योर परसेप्शन। तो देखिए बहुत ही क्लियर मैसेज है और मुझे लगता है किसी भी फ्रंट के लिए हो सकता है, लेकिन पर्सनल के लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि पर्सनल फ्रंट के लिए थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड हर्ट की बात करता है, कहीं you know थोड़ा सा चीज़ों को लेकर मायूस और परेशान होने की बात करता है। और यहाँ पर ये कार्ड कहता है कि अपना नज़रिया बदलें।
मेरे साइकोलॉजी के सर कहते थे जब नज़ारा नहीं बदल सकते हैं ना, यानी कि एक्सटर्नल फ्रंट में जो चीज़ें हैं उनको नहीं बदल सकते हैं ना, तो नज़रिया बदल लीजिए, नज़ारा अपने आप बदल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कहने का मतलब ये है, जो भी चीज़ आपको बॉदर करिए ना, आप डिफरेंट पर्सपेक्टिव से उसको देखें, डिफरेंट नज़रिए से देखें, ये क्यों हो रहा है, अगेन इसमें क्या आपके लिए हिडन भलाई है, और कहीं ये तो नहीं कि आप जिस एंगल से देख रहे हैं आपको ठीक नहीं लग रही है और आप परेशान हो रहे हैं, दूसरे एंगल से क्या पता ये चीज़ आपके लिए बहुत अच्छी हो रही है। तो इस तरीके से अगर आप अपना नज़रिया बदलेंगे, अपना परसेप्शन बदलेंगे, आप चीज़ों को बेहतर कर पाएंगे, इस वीक को बेहतर कर पाएंगे। एंड astrology से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Capricorns आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है ten of cups. Ten of cups का कार्ड टैरो में कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन, कंटेंटमेंट की बात करता है, कहीं लव्ड वंस, क्लोज वंस के साथ बहुत एक ब्यूटीफुल बॉन्डिंग की बात करता है। क्योंकि ये कार्ड आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है, तो कहीं प्रोफेशनल फ्रंट में इसी तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि जो भी आप कर रहे हैं, जो भी आप चाह रहे हैं, उसी से रिलेटेड एक हैप्पीनेस, जॉय आपको मिलती हुई दिख रही है। इनफैक्ट देखिए ये कार्ड कहता है कि इस वीक आपकी हैप्पीनेस का सोर्स मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ें नहीं हैं, कई रिलेशनशिप्स हैं जो आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में बिल्डअप कर रहे हैं, बिल्ड कर रहे हैं, या फिर you know जो भी काम आप कर रहे हैं उससे आपको बड़ी सेटिस्फेक्शन मिल रही है, बड़ा you know उसको आप इंजॉय कर रहे हैं, उसकी वजह से एक हैप्पीनेस आप महसूस कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मनी पैसे से रिलेटेड कोई नुकसान होगा, हो सकता है कि फ़ायदा हो, हो सकता है उतना फ़ायदा ना हो, लेकिन you know आपकी खुशी की का सोर्स या फिर रीज़न मनी पैसा नहीं, अगेन रिलेशनशिप्स रहते हुए दिख रहे हैं। जो भी लोग आपके लिए काम करते हैं, आपके साथ काम करते हैं, उनके साथ आपका relationship बेहतर हो रहा है। हो सकता है आप उनके साथ ज़्यादा you know eating, drinking, merry making कर रहे हैं, ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, आपको उनसे बहुत एक अप्रिसिएशन, रिकग्निशन मिल रही है, या फिर आप उनको अप्रिशिएट कर रहे हैं, यानी कि बहुत ही एक कोऑपरेटिव, बहुत ही एक सपोर्टिव एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और ये भी हो सकता है कि Capricorns पीछे किसी चीज़ पे आप काम कर रहे थे, वो इस वीक कंप्लीट हो रहा है और ये चीज़ आपको बहुत एक हैप्पीनेस दे रही है। ऑल इन ऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द हाई प्रीस्टेस का कार्ड है।
और ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में ना आप बहुत ज़्यादा सोशलाइज नहीं कर रहे हैं, आप बहुत एक्टिवली किसी भी इंसान के साथ मिल नहीं रहे हैं, अपनी तरफ से मैं कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, आप थोड़ा सा बैक सीट लेना चाह रहे हैं, आप थोड़ा सा चीज़ों से विड्रॉ करना चाह रहे हैं। और इसका मतलब ये नहीं है कि आप परेशान हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं या कोई चीज़ ख़राब हो रही है। इनफैक्ट हाई प्रीस्टेस का कार्ड भी कंटेंटमेंट की बात करता है, सेटिस्फेक्शन की बात करता है। तो दोनों ही फ्रंट्स में किसी ना किसी लेवल के किसी ना किसी लेवल पे एक तसल्ली रहती हुई दिख रही है, एक इत्मीनान रहता हुआ दिख रहा है। और पर्सनल फ्रंट के लिए ज़्यादा you know एक ये इत्मीनान और तसल्ली वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। जो भी आप चाह रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जल्दबाजी नहीं करनी, इम्पल्सिव नहीं होना, अच्छे से सोचो, अच्छे से समझो और फिर चीज़ों को करो। बहुत वाइजली आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं। और हो सकता है अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस या फिर आपके पर्सनल फ्रंट में जो भी चीज़ें चल रही हैं, आप इस वीक सबसे या किसी से भी शेयर नहीं करना चाह रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप एक सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं या फिर you know आप शेयर नहीं कर रहे हैं तो अपने आप ही एक सीक्रेसी मेंटेन हो रही है। और कुछ कैप्रिकॉन्स के लिए भी हो सकता है कि कोई इंसान है आपके पर्सनल फ्रेंड में, उनकी तरफ से आपको ऐसे लग रहा है कि भाई वो आपसे खुल के नहीं चीज़ों को शेयर कर रहे हैं, वो एक सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं। ऑल इन ऑल दोनों फ्रंट्स अच्छे जाते हुए दिख रहे हैं, ये हफ्ता आपका ठीक जाता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्टार ग्रेजर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है सेट योर साइट्स हायर। तो देखिए लिटरल इसको मैं ट्रांसलेट करूँ तो ये कार्ड कहता है ऊंचा सोचें, you know बड़ा सोचें, छोटी छोटी चीज़ें जो हमें कभी कभी बॉदर करती हैं, हमारी एनर्जीज़ को ड्रेन करती हैं, हमें लाइफ में पीछे लेकर जाती हैं, उनके बारे में ना सोचें, उनको लेकर परेशान ना हो, अपने you know goals बड़े बनाएं और उन गोल्स पे आप फोकस करें। एंड astrology से आप लोगों के लिए प्लूटो का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द मून। द मून का कार्ड कहीं अंधेरे को रिप्रेजेंट करता है और देखिए अंधेरे में हमें कुछ दिखाई नहीं देता। जब दिखाई नहीं देता तो हम परेशान भी होते हैं, हमें डर भी लगता है, हमें फियर और इनसिक्योरिटी भी होती है। और कुछ ऐसा ही आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह सकता है, यानी कि एक फियर, कंफ्यूजन, इनसिक्योरिटी आप महसूस कर सकते हैं और इसके लिए सब एक्वेरियस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन अगर आप रूट कॉज पे जाकर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि शायद आप क्लियरली चीज़ों को देख नहीं पा रहे हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि भाई इस सिचुएशन में आप क्या डायरेक्शन लें, आप के लिए क्या सही है, क्या आपको करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, कुछ भी दिख नहीं रहा है आपको। और अगर इस चीज़ को आप ठीक करना चाहते हैं तो सबसे पहली चीज़ आपको लाइट जलानी है, क्योंकि अंधेरा सिर्फ और सिर्फ लाइट से गायब होता है और light is equal to knowledge, या फिर मैं कहूँगी knowledge is equal to light. तो जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है ना, आप उस पर बहुत ज़्यादा फोकस ना करें, या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ उस पर सिर्फ आप 5% फोकस करें। उसको कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं, क्या उसका हल है, क्या उसका सोल्यूशन है, आप उस पर फोकस करें। उसी से ही रिलेटेड नॉलेज गेन करें, उसी से ही रिलेटेड आप और ज़्यादा चीज़ों को समझें। एंड ट्रस्ट मी, अगर आपने इस चीज़ को फॉलो किया ये वीक आपका अच्छा जाएगा। लेकिन अगर आप अंधेरे में ही टक्करें खाते रहे तो फिर आप परेशान होंगे, क्योंकि अगर आपको अंधेरे को गायब करना है आपको लाइट जलानी ही पड़ेगी और कोई रास्ता नहीं है। आपको उसी चीज़ से रिलेटेड कहीं you know knowledge gain करनी पड़ेगी, उसके सोल्यूशन पे फोकस करना पड़ेगा। तो फिर से कहूँगी, अगर आप थोड़ा सा भी क्लैरिटी रखते हैं, ज्ञान उसी चीज़ से रिलेटेड नॉलेज एक्वायर करते हैं और you know चीज़ों को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, ये वीक आपका अच्छा जाएगा। लेकिन अगर आपने ऐसा नहीं किया तो फिर आप परेशान हो सकते हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि इस वीक सबसे पहली चीज़ मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड काफ़ी you know चीज़ें अच्छी रह रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपको गेन हो रहा है, कुछ के लिए हो सकता है आप इन्हीं को ही इंजॉय कर रहे हैं, भोग रहे हैं। अब देखिए, इनको इंजॉय करने का मतलब ये होता है कि भाई कोई बड़ी परचेज़ अगर आप बहुत टाइम से करना चाह रहे थे, इनफैक्ट ये वीकली रीडिंग है तो छोटी-मोटी परचेज़ भी जो बहुत टाइम से आप करना चाह रहे थे आप कर रहे हैं। और आप हो सकता है किसी बहुत ही ब्यूटीफुल जगह पे जहाँ पे नेचर बहुत ज़्यादा है उधर जा रहे हैं, यानी कि उस जगह को विज़िट कर रहे हैं, उसको एंजॉय कर रहे हैं, या अदरवाइज़ भी आप नेचर में ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हैं, नेचर से रिलेटेड चीज़ें कर रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आप अपने गार्डन को मेंटेन कर रहे हैं या फिर अदरवाइज़ अपने घर को आप और ब्यूटीफाई कर रहे हैं या अपने आप को ब्यूटीफाई कर रहे हैं और लग्जरी कंफर्ट से रिलेटेड चीज़ें आप खरीद रहे हैं या कोई ख़ास चीज़ खरीद रहे हैं। और देखिए पीछे जो भी चीज़ के लिए आपने एफर्ट किया उसका एक पॉजिटिव आउटकम मिला, आप उसको नटशेल में एंजॉय करना चाह रहे हैं। और हो सकता है कि आप अकेले ही खुद के साथ एंजॉय करना चाह रहे हैं, आप किसी के ऊपर भी किसी भी चीज़ के लिए इस वीक डिपेंड नहीं होना चाह रहे हैं, नहीं हो रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है भाई मैंने ना अपने आप के साथ ही एंजॉय करना है या फिर मैंने थोड़ा इंडिपेंडेंट रहना है। अगर आप लोगों के साथ जस्ट इन केस एंजॉय कर भी रहे हैं तो बहुत you know एक इंडिपेंडेंटली चीज़ों को कर रहे हैं, यानी कि अपनी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स या किसी भी चीज़ के लिए आप किसी पे भी डिपेंड नहीं होना चाह रहे हैं या फिर नहीं हो रहे हैं। All in all personal front से रिलेटेड ये भी काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है आप अपनी कोई हॉबी को परस्यू कर रहे हैं।
एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए स्काई फादर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है ट्रस्ट इन द अननोन. तो देखिए, जब हम यूनिवर्स को हमने कभी नहीं देखा है, हम कुछ जानते भी नहीं हैं, जो लोगों ने हमें बताया हम वही जानते हैं, हम खुद से कुछ नहीं जानते हैं, और फिर भी हम देखिए कितना ट्रस्ट करते हैं ना, हम कितना फेथ करते हैं। तो इसी तरीके से इस वीक अगर थोड़ा सा भी आपका ट्रस्ट डगमगा रहा है और स्पेशली प्रोफेशनल फ्रंट के लिए है, तो आपने अपने आप को याद दिलाना है कि भाई यूनिवर्स आपके साथ में है, आपके गाइडिंग एंजल्स अपने साथ में हैं, आपके साथ में हैं। तो देखिए नटशेल में कुछ चीज़ें आपको नहीं समझ में आ रही हैं और हमने बहुत ही क्लियरली देखा कि प्रोफेशनल फ्रंट में आप नहीं चीज़ों को देख पा रहे हैं। आपने ट्रस्ट करना है कि जो भी हो रहा है वो आपके भले के लिए हो रहा है और जो आपको उस सिचुएशन में ठीक लग रहा है वो आप करें, यूनिवर्स पे फेथ रखते हुए, जिन गॉड को मानते हैं उन पे फेथ रखते हुए। तो ट्रस्ट बहुत बड़ा एक फैक्टर रहेगा जो आपको करना है इस वीक, अगेन कहूँगी अपने प्रोफेशनल फ्रंट में। एंड astrology से आप लोगों के लिए पाइसेस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है वाइस काउंसलर। एंड सबसे पहली चीज़ अगर हम ओवरऑल देखें इस कार्ड की एनर्जीज, तो ये कार्ड स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की बात करता है। या तो इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक सिक्योरिटी, एक स्टेबिलिटी आप महसूस कर रहे हैं, या फिर कैसे एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आए आप उस पर फोकस कर रहे हैं, उसी से रिलेटेड एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, या फिर जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक हो रहा है आपको लग रहा है कि बस अब वो स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आपको मिल जाएगी। और इन्हीं सब चीज़ों के लिए या फिर अदरवाइज़ भी किसी से एडवाइस काउंसलिंग या तो आप ले रहे हैं या फिर दे रहे हैं। और दूसरी बात देखिए, ये कार्ड कहीं सीखने सिखाने की भी बात करता है, तो कोई चीज़ या तो अपने प्रोफेशन से रिलेटेड आप सीख रहे हैं या फिर किसी को सिखा रहे हैं। होता है ना कभी-कभी लगता है कि हम और ज़्यादा नॉलेज अपने प्रोफेशन से रिलेटेड गेन करें, कोई स्किल प्रोफेशन से रिलेटेड सीखें जिससे कि हम और अच्छे से ग्रो कर पाएँ। तो हो सकता है कि आप इस तरीके की अगेन कोई नॉलेज गेन कर रहे हैं, स्किल, अ, अपडेट कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि आप किसी को नॉलेज दे रहे हैं, किसी को कोई चीज़ सिखा रहे हैं। ऑल इन ऑल देखिए ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, कोई इशू नहीं है, कोई मसला नहीं है। Wise counsellor is a very positive card. ये कार्ड कहीं you know किसी अक्लमंद इंसान से भी ज़्यादा इंटरेक्शन, ज़्यादा बातचीत करने की बात करता है। अभी अक्लमंद इंसान हमारी, हमारे से उम्र में छोटे भी हो सकते हैं, बड़े भी हो सकते हैं, क्योंकि देखिए विजडम की कोई उम्र नहीं होती है। हमारे माइंड में एक बिलीफ सिस्टम है कि भाई जो उम्र में बड़े हैं वो ज़्यादा समझदार हैं। एक्चुअली में इससे उम्र का कोई लेना देना नहीं होता है। तो फिर से कहूँगी कि किसी अक्लमंद इंसान से आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन, ज़्यादा बातचीत हो रही है या फिर आप करना चाह रहे हैं, फिर से कहूँगी ये भी ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है। ऑल इन ऑल एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए जस्टिस का कार्ड है, तो बहुत तोल मोल के पाइसेस इस वीक आप चीज़ों को कर रहे हैं और you know कहीं एक फेयर रहने वाली एनर्जीज आपकी रह रही हैं। होता है ना कभी-कभी हमें लगता है कि भाई मैंने ना किसी के साथ कुछ गलत नहीं करना है, इंक्लूडिंग my own self. और यहाँ पर अगर आप खुद को नहीं इंक्लूड कर रहे हैं तो मैं आपको यही कहूँगी कि प्लीज़ खुद को भी इंक्लूड करें, क्योंकि हमें बचपन से ये सिखाया जाता है किसी के साथ गलत मत करो, सबके साथ you know अच्छे रहो, फेयर रहो। लेकिन हमें कोई भी ये नहीं सिखाता कि हमने इन द प्रोसेस अपने साथ भी फेयर रहना है, अपने साथ अनफेयर नहीं होना है, क्योंकि दूसरे के साथ फेयर होते होते हम अपने साथ most of the times unfair हो जाते हैं। तो हो सकता है कि इस चीज़ की अवेयरनेस आपको है नहीं है, तो फिर से कहूँगी लोगों के साथ ठीक होते होते कहीं अपने साथ आप अनफेयर ना हो जाएं। और यहाँ पे ठीक का मतलब ज़्यादा फेयर रहने से है। और दूसरी बात देखिए, फिर से कहूँगी कि बहुत तोल मोल के चीज़ें कह रहे हैं, कर रहे हैं, हर चीज़ का हिसाब किताब रख रहे हैं, ना किसी को कुछ ज़्यादा देना चाह रहे हैं, ना किसी से ज़्यादा लेना चाह रहे हैं, और कहीं किसी चीज़ को लेकर एक बैलेंस भी मेंटेन कर रहे हैं। कुछ पाइसेस को ये भी लग सकता है कि यस, अब मेरे साथ जस्टिस हुआ, पीछे कुछ भी आप कर रहे थे तो आपको उसका उसी हिसाब से एक आउटकम रिजल्ट मिलता हुआ दिख रहा है, और अगर पीछे आपने एफर्ट नहीं किया तो आपको इस वीक आउटकम नहीं मिलेगा। बिकॉज रिमेंबर, जस्टिस कहता है कि आपके साथ न्याय होगा, और न्याय का मतलब ये होता है हमने मेहनत करी हमें रिजल्ट मिलेगा, मेहनत नहीं करी हमें रिजल्ट नहीं मिलेगा। क्योंकि ये जस्टिस का कार्ड है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप कोर्ट कचहरी या किसी वकील को मिल रहे हैं, विजिट कर रहे हैं, और ज़रूरी नहीं है कि कोई इशू मसला हो। कभी-कभी पेपर वर्क के लिए, ड्राइविंग लाइसेंस के लिए या इस तरीके की चीज़ों के लिए भी हमें कोर्ट विजिट करना पड़ता है, जज वकील को मिलना पड़ता है। ऑल इन ऑल देखिए, इमोशंस, फीलिंग्स कहीं मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं। लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेने की ज़रूरत है, आप ले रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए ही आप वो डिसीजन चॉइस ले रहे हैं। या फिर मैं कहूँगी कि ओवरऑल ही जो भी कर रहे हैं हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को समझते हुए कर रहे हैं। लॉजिकली अगेन चीज़ों को ज़्यादा डील कर रहे हैं। इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स कहीं मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए शैमन का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है ट्रस्ट इन हायर पावर।
तो जिन भी गॉड को मानते हैं, यूनिवर्स पे आपने ट्रस्ट करना है। वैसे तो हमें हमेशा ही ट्रस्ट करना चाहिए, लेकिन इस वीक आप लोगों के लिए गाइडेंस है तो इस वीक इस चीज़ का ख्याल आपने ज़रूर रखना है। एंड astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।